मद्धिप्रदेश आपको लेकर चलते हैं क्योंकि वहाँ पर कल सेमिफानल है दो विधानसभा सीटू पर उप्चुनाव है और पहली बार ऐसा हो रहा है कि उप्चुनाव में कॉंग्रेस और बीजेपी के समर्थक हिंसक हो गया है रात के अंधेरे में जिन्दाबाद और मुर्दाबाद के नारों के बीच हंगामे की ये तस्वीरे उस कॉलारस विधानसभा सीट की है जहां कल वोटिंग होनी है आरोप है कि बीजेपी के भिंड से विधायक नरेंदर कुश्वाहा कल रात अपनी कार से पैसे बाट रहे थे पंग्रेस के उमिद्वार महिंदर सिंग यादव ने शिकायत की जिसके बाद पुलिस पहुंची और हंगामा होनी लगा इसी दोरान पुलिस के लाटी चार्ज में ओमिद्वार महिंदर यादव जखमी हो गए पुलिस लगी है पूरी भारतिय जनता पार्टी के साथ उनके कारेकरता बनके ये आज प्रशासन क्यूंकि भारतिय जनता पार्टी को ये यकीन हो गया है प्रशासन ने बीज़ेपी विधायक नेरंदर कुशवाहा के खिलाब आचार सहीता तोड़ने का केज दर्स किया है और इस्थानिय थाना प्रभारी को सस्पेंड कर दिया गया है दूसरी और मुंगावली शेत्र के पिपराई में सागर के बीज़ेपी विधायक शेलिंदर जैन भी आज तहलते दिखे काईदे से बाहरी लोगों का प्रचार खत्म होते ही चुनावी शेत्र छोड़ देना होता है लेकिन विधायक जी घूमते रहे बाद में पुलिस ने हिरासत में लेकर शेत्र से बाहर जाकर छोड़ा इस मुद्दे को लेकर बीज़ेपी और कॉंग्रेस आमने सामने है शेलेंज जी के रिष्टेदार क्या वो गए थे शेलेंज जी ने भी कहा है और कल नरेन सिंग कुछवा जी तो वहां से निकल रहे थे उसके बाद जो कॉंग्रेस ने गुंडा गर दी वहां पर की है उनकी गाड़ी को तोड़ा गया उनके पूरे सामान को फेक दिया गया और वहां भी नहीं उसके आगे जाके जो स्कॉर्पियो नंबर भी दिया हुआ है कॉलारस में जाके उनके साथ फिर मारपीट की गई यह तो सीधे सीधे गुंडा कर दी है और आने वाली हार से बुखला गये मद्यपरेश के इंदो उपचुनाओं में जितनी तना तनी देखी जा रही उससे पहले कभी भी किसी उपचुनाओं में ऐसी गर्मा गर्मी देखी नहीं गई वज़ा साफ है बीजेपी उपचुनाओं में लगातार मिलली हार की शंकला तोड़ना चाहती है तो कॉंगेस इस शंकला को बरकरार रखकर आने वाले विधान सबचुनाओं में उताना चाहती है अब देखना यह है मद्दाता शनीवार को किसके पक्षन वोट काता है बरजेश शाजपूत एबीपी न्यूज होपाल